हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं ग्लैंड फार्मा इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। ग्लैंड फार्मा इस कंपनी की बात करें तो कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, कंसोलिडेटेड रिजल्ट है, सारी अमाउंट से वो मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर nine thousand nine hundred ninety seven point ninety seven million rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में मैसिव गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो भाई कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एंड अलग अलग बहुत सारे एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर eight thousand eight hundred eighty nine point forty seven million rupees का देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम कम हुई है क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर, वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी यहाँ पर कम होते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी का इस क्वार्टर के अंदर नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है two thousand three hundred nineteen point forty nine million rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी एक बहुत ही बड़ी गिरावट देखने को मिल जाती है। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर से अर्निंग पर शेयर आप लोग ईपीएस ट्रेड देखने के जाओगे तो भाई fourteen point zero eight rupees का इस कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो भी क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले तेजी से कम होता हुआ नजर आ जाता है। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट है मेरे हिसाब से तो भाई बेकार देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से रिजल्ट को ध्यान में रखते हुए इस कंपनी के अंदर करना क्या चाहिए इसकी बात करें, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। तो देखो एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, बहुत ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटीज़ है कि आने वाले समय में कंपनी का शेयर एक हज़ार रुपये से भी नीचे की प्राइस के ऊपर जा सकता है। तो इसलिए हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को यही सलाह रहेगी कि अगर इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रखे, इन्वेस्टेड नहीं हो आप लोग तो इस कंपनी से दूर ही रहने की सलाह रहेगी। बाकी यार फार्मा सेक्टर के अंदर आप लोग खुद डॉक्टर हो या खुद इनकी प्रोडक्ट यूज़ करते हो या इनकी इस कंपनी के अंदर काम करते हो तो ज़रूर से इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करके चलना है। आपको ज़्यादा पता होगा कंपनी के बारे में। बाकी मैं यहाँ पर फार्मा सेक्टर से दूर रहने का ज़्यादा प्रीफरेंस देता हूँ अपने पोर्टफोलियो के अंदर, ठीक है, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा दवाइयाँ, बहुत सारी चीज़ें होती है जो यहाँ पर मेरे को फार्मा सेक्टर के अंदर समझ में नहीं आती है। बाकी ग्लैंड फार्मा ये कंपनी का शेयर आने वाले समय में कोई अपॉर्चुनिटी देता है, खरीदारी करने का मौका मिलता है तो आप लोगों के लिए अपडेटेड वीडियोस लेकर आ जाऊंगा। बाकी इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रखना, इन्वेस्टेड नहीं हो तो दूर ही रहना, अभी शॉर्ट टर्म के लिए तो भाई दूर ही रहना, ठीक है। तो बस गुड बाय, लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.